तो hi Chaitanya,
हाय हरनूर। ओके, तो मुझे अ, जो काफ़ी कुछ चल रहा है आजकल दुनिया में, उससे कॉन्टेक्स्ट में मुझे तुमसे कुछ क्वेश्चंस पूछने थे। ठीक है? You are born in a Sikh family, right? तो तुम्हारा जब से पले बड़े हो पंजाब में, इंडिया में, तुम्हारे लाइफ में religion का कितना बड़ा रोल रहा है? अच्छा हरनूर, अ, ये बताओ मुझे कि एज एन इंडियन सिख जब तुम इंडिया में पल बढ़ रहे थे, क्या तुम्हारे साथ किसी ने भी किसी तरह का डिस्क्रिमिनेशन किया कि तुम्हें कम ट्रीट किया या अलग से ट्रीट किया क्योंकि तुम सिख थे?
I'll be very honest, मैं majority of my life Punjab में था, लुधियाना में रहा हूँ जहाँ पे मेरे स्कूल्स में 50% से लेस सिख होते थे, एंड अमृतसर में भी रहा हूँ जहाँ पे मेरी क्लास में 50% से ज्यादा सिख होते थे। पर कभी ऐसा नहीं फील हुआ कि कोई मतलब आ, मुझसे जेलस है, कभी कभी ऐसा हुआ ही नहीं यार, religion के बारे में कोई बात ही नहीं हुई। इनफैक्ट मेरी क्लास में तो लाइक सिख हिंदू नहीं, सिर्फ मतलब क्रिश्चियंस और मुस्लिम एक दो स्टूडेंट्स होते थे, तो कभी ऐसा फील नहीं हुआ। और इनफैक्ट हम उनसे भी बात करते थे कि अच्छा हमारी दिवाली होती है तो आपकी ईद दिवाली होती है, क्या डिफरेंसेस होते हैं। कभी ऐसा फील ही नहीं हुआ कि कि मतलब it was never about religion, कोई कोई ऐसे डिस्क्रिमिनेशन पार्शियलिटी कभी फील हुई नहीं।
अच्छा, तो एक बात बताओ, एज एन इंडियन सिख तुम इंडिया के बाकी पार्ट्स में भी गए होगे कभी, ठीक है? तो अ, तुम्हें इज्जत से ट्रीट किया गया कि नहीं किया गया, कि सिखों की लाइफ कैसी है इंडिया में इन जनरल?
मुझे तो लगता है जब तक मैंने जब till the time I used to wear a turban, तो मैं कई बार दिल्ली गया पासपोर्ट वीजा लगवाने के लिए, ऑब्वियसली यूएस वीजा लगवाने के लिए। और इनफैक्ट मैं अभी फिलहाल majority of India, Bangalore, Hyderabad, Goa, काफी जगह देख चुका हूँ और लाइक कोई डिफरेंस नहीं लगता मुझे सबसे पहले तो। पर इट्स माय पर्सनल एक्सपीरियंस, तो मुझे पर्सनली कभी भी ऐसा नहीं फील हुआ कि इंडिया में रह के मुझे मुझे हमेशा proud to be Indian feel हुआ है and proud to be Sikh भी फील हुआ है, तो कभी ऐसा तो फील हुआ ही नहीं।
अच्छा हरनूर साहब, अ, जब से हरनूर साहब ने होश संभाला है, हरनूर के एक्सपीरियंस में क्या रहा है कि what is the life of Sikh in India, सिखों क- की लाइफ कैसी है इंडिया में?
सिंस आई वाज बॉर्न मेरे पेरेंट्स ने हमेशा मुझे कहा है कि look at the finance minister, look at army chief, look at defence minister, look at prime minister at one point of time, वो सभी सीख रहे हैं। तो हमेशा मेरे पेरेंट्स ने यही कहा है कि इंडिया का नाम रोशन करना है इन सब की तरह and you have to be like them. तो मेरे लिए तो यही लोग इंस्पिरेशन रहे from religion point of view. पर मैं religion पॉइंट ऑफ व्यू देखता ही नहीं हूँ, मैं देखता हूँ overall from India point of view कि मुझे अगर कुछ सीखना है from religion point of view, obviously I can learn from them, but if I want to become a have a personality personality of Shahrukh Khan, if I want to have the talent maybe of Dr. APJ Abdul Kalam, if I want to be brave, maybe like Narendra Modi. So सारे कैरेक्टर्स कि जैसा मैं बनना चाहूँगा as compare to just based on religion जैसा आप पूछ रहे हो but that what's make India India. That's what secularism in India is. That's what I've learned the most. It's beyond the religion we can think of.
So what you just said कि तुमने कहा कि finance minister Sikh defence minister भी सिख हो चुके हैं प्रेसिडेंट भी सिख हो चुके हैं ठीक है प्राइम मिनिस्टर भी Sikh air force chief Sikh army chief Sikh तो सिखों ने तो पूरा राज कर रखा है इंडिया के ऊपर। <laughs> ठीक है सिखों का तो पूरा राज चलता है इंडिया के ऊपर। इनफैक्ट अगर आप ये देखो ये पॉइंट सही है कि जो सिख जो है वो, वो ऐसी कोई भी पावरफुल पोजीशन इंडिया की नहीं है जहाँ पे सिख नहीं होंगे। लेकिन देखो कि इन्फ्लुएंस के मामले में वो बहुत इंटीग्रेट हो चुके हैं। इनफैक्ट मैं अपना एक्सपीरियंस बताता हूँ ठीक है? मैंने तो आज जब से मैंने होश संभाला है मैं पंजाब में तो कभी गया नहीं कभी रहा नहीं लेकिन मैंने सरदार इंडिया के हर कॉर्नर में देखे हैं ठीक है? मैंने सरदारों के रिस्पेक्ट में सिर्फ रिस्पेक्ट देखी है सरदारों के लिए। ठीक है हम जब भी कोई सरदार आते थे हम लोग सरदार जी बुलाते थे उनको ठीक है? और ऊपर से हुआ ये कि मैंने एक दिन जब मैं बच्चा था मैंने पापा से पूछा कि ये क्या लगा रखा है उन्होंने अपने सर पे? तो मेरे पिताजी ने कहा कि वो उनका धर्म है वो पगड़ी पहनते हैं ऐसे। तो मैंने पूछा कि कैसे लोग होते हैं? तो मेरे पिताजी ने पता है मुझसे क्या कहा?
क्या कहा?
इन मेरे पिताजी ने तब मुझसे बचपन में कहा था कि ये बहुत बड़े दिल के लोग होते हैं। ठीक है? तो मैंने कहा कि अच्छा तो ये ये कि एक तो फीलिंग ये है कि आप सरदार आपके सामने जा रहा है तो एक रिस्पेक्ट होती है। और इनफैक्ट एक तो कहावत भी है ना इंडिया में आपको कभी सरदार भीख मांगते नहीं मिलेगा। ठीक है? और ऊपर से मैं तो इंडिया के एक बार मैं तो हूँ आंध्रा का मैंने विशाखापट्टनम वाइजाग में एक जा रहा था कहीं पे तो सरदार जी किसी से बात कर रहे थे। वो प्योर तेलुगु में बात कर रहे थे। ठीक है इतनी साफ तेलुगु मैंने आज तक कभी नहीं सुनी।
हैं।
हाँ तो मैंने चेन्नई में भी जाके सरदारों को तमिल बोलते हुए सुना हुआ है। एक छोटा सा गाँव है छोटा सा टाउन है गुमला करके बिहार में या अभी झारखंड में है। वहाँ पे सिखों की बड़ी दुकानें लगी हुई हैं वहाँ पर। तो मेरा पॉइंट ये है कि देखो बाकी जो दुनिया में क्या हो रहा है वो उनको शायद पता ही नहीं है कि सिख कितना फ्लरिश करते हैं इंडिया में। ठीक है कितने खुशहाल हैं और कितना फ्लरिश करते हैं और अगर आप दिल्ली चले जाओ तो आपको पता ही होगा कि <laughs> सब जगह सरदार ही सरदार दिखेंगे आपको। तो एनीवेज तो मेरा पॉइंट यही था कि ये जो सब चल रहा है तो मुझे जानना ये था कि हरनूर का अपने religion की वजह से इंडिया में कभी कोई डिफ्रेंशिएशन किया गया तो आपने कहा कि नहीं किया गया। ठीक है तो सिखों का आपने कंडीशंस क्या देखे लाइफ में तो मुझे पता चल रहा है कि इनफैक्ट सारे इन्फ्लुएंशियल पोजीशंस में तो सिख रह चुके हैं।
ये तो हो गया being Sikh. Can you also share your perspective of being Hindu in India and in America? मैं अपना America का पॉइंट सुन बताऊंगा, आप बताना कि आपको कभी लगा कि अपॉर्चुनिटी आपके पास कम है, ज्यादा है, कभी आपको लगा religion के कारण आपको इंडिया में फर्क पड़ा या यूएस में पड़ा?
Uh, भाई मुझे तो इंडिया में obviously being a Hindu you are in a majority, right?
या
But point यह है कि मुझे तो क्लास टू तक शायद पता भी नहीं था कि मैं हिंदू हूँ।
है।
<laughs> मुझे नहीं पता था।
मुझे भी नहीं पता था। मैंने मैंने वही आपको बताया कि मैंने अपने qualities, dream qualities based on personalities देखी है, not based on religion.
हाँ, फॉर एग्जाम्पल मेरे क्लासमेट्स थे, अनवर था शायद मेरे क्लास वन में, जोसेफ था। मुझे नहीं पता था कि अनवर मुस्लिम है, जोसेफ क्रिश्चियन है। उन उनको भी शायद नहीं पता होगा। ठीक है, तो क्लास टू में हमारा एक लेसन था, सोशल स्टडीज का कुछ तो था, अ, कौन सा कोर्स था याद नहीं, उसमें रिलीजन्स के बारे में चैप्टर था, हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई। तो मैंने घर जाके पूछा कि हम क्या हैं, तब मम्मी ने बताया कि हम हिंदू हैं। <laughs> ठीक है, तो हमें मुझे तो क्लास टू तक नहीं पता था कि रिलीजन्स भी होते हैं, अलग अलग होते हैं।
ओह
ठीक है, अ, और anyways when it comes to practicing religion, मैंने तो अ, कभी नहीं देखा कि मेरे साथ कोई अच्छा या बुरा सलूक किया होगा। इनफैक्ट एक इंटरेस्टिंग पॉइंट ये है, just on a side note, Ahmedabad में जब मैं रहता था, मेरे घर के बाजू में हनुमान टेम्पल था, और वहां पे जब भी जाओ, हर दूसरे तीसरे विजिट में मुझे सरदार जी दिख जाते थे हनुमान मंदिर में माथा टेकते हुए। <laughs> ठीक है, और अगर कभी भी इंडिया में किसी भी पार्ट में, चल छोड़ पंजाब छोड़ दो, कहीं भी दिल्ली चले जाओ, अ, बिहार चले जाओ, कहीं भी जहाँ भी मुंबई चले जाओ, गुरुद्वारा होगा तो वहां पे आपको हिंदू भर भर के मिल जाएंगे। ठीक है, तो मेरा एक्सपीरियंस इंडिया में तो ऐसा religion के बेसिस पर अच्छा या बुरा मैंने तो आज तक नहीं देखा। ठीक है, खराब इंसिडेंट्स होते होंगे कहीं भी किसी भी दो रिलीजन्स के बीच में, बट पॉइंट यह है कि जब आपके पास 140 करोड़ लोग होंगे तो क्या लगता है कि सबके सब बहुत दूध के धुले साफ सुथरे लोग होंगे क्या? <laughs> ऐसा तो नहीं होगा ना। तो you will have bad elements, और वो हर कंट्री में होता है। ठीक है, तो यूएस में आने के बाद at least being a Hindu मेरे साथ कभी क्या अच्छा या बुरा सलूक हुआ?
जी। हाँ,
नहीं हुआ। मुझे कन्वर्ट करने के लिए बहुत अटेम्प्ट्स हुए हैं
आपको बीइंग हिंदू आपको किस चीज में, क्रिश्चियनिटी में?
क्रिश्चियनिटी में। तो बहुत लोग मुझे अपने चर्चेस ले गए हैं, वो अलग अलग क्रिश्चियन डिनोमिनेशंस होते हैं, तो लेटर डे सेंट्स होता है फॉर एग्जांपल, और एक जे जेहोवास विटनेस होता है।
ओह नो।
वो लोग आपके घर पे आ जाते हैं, नॉक करते हैं, फिर पूछते हैं कि हमारे चर्च आओ, तुम कौन सा religion फॉलो करते हो, हमारा ही religion सही है, तुम्हारा गलत है। ऐसे ऐसे छोटे लेवल पर तो बहुत होते हैं। मैंने उनके साथ काफ़ी बार डिबेट करके उन्होंने हराया भी है डिबेट्स में, फिर वो नहीं आते। लेकिन overall US is a very mature society and to be honest India is also a very mature and pluralistic society. ठीक है, तो ऐसा नहीं कि दोनों जगह पे गलत नहीं होता, होता है, दुनिया के हर कंट्री में कुछ ना कुछ गलत होता है, but you have to see by and large. क्या अगर आप इंडिया में कुछ करना चाहते हो, क्या मान लो तुम्हें एक्टर बनना है, तुम्हें कोई साइंटिस्ट बनना है, इंजीनियर बनना है, तो क्या तुम्हारे बैकग्राउंड की वजह से तुम्हें रोक दिया जाएगा? ऐसा तो मैंने तो नहीं देखा कभी। और यूएस में तो और भी नहीं है। ठीक है, इंडिया में तो एटलीस्ट रिजर्वेशंस हैं, यूएस में तो वो भी नहीं है।
Absolutely.
तो हम लोग वी आर लकी कि हम लोग ऐसे सोसाइटी से आए हैं और ऐसा सोसाइटी में रहते हैं जहाँ पर एटलीस्ट हमने तो आपस में डिस्क्रिमिनेशन तो नहीं देखा कभी। वैसे मेरा नाम देखो ना, Chaitanya संगारा, कैसा अजीबो गरीब नाम है, और मैं यूएस में प्रोफेसर बन के बैठा हूँ आराम से।
मैं भी हाँ। नहीं, आपका कोई नाम बिल्कुल अजीब नहीं है। मैं बताता हूँ आपका, आपसे कभी किसी ने पूछा है यूनिवर्सिटी में कि आपका religion क्या है? मुझे तो आज तक नहीं पूछा, बस किसी ने बोला कड़ा देख के कि क्या तुम सिख हो, बस मेरे साथ ऐसा हुआ है।
हाँ, मुझसे आज तक किसी ने religion के बारे में नहीं पूछा, कभी नहीं।
हैं।
मतलब as a work place students मुझे कभी नहीं, कभी भी किसी ने ऐसा कुछ नहीं कहा मुझे आज तक। ठीक है, तो US is a great country. ठीक है, लोग भूल जाते हैं कि कुछ कुछ चीज़ों की वजह से यूएस को गाली देते हैं, लेकिन by and large US is a great country and India is also a very great country.
और याद रखो कि टेक्स, टेक्सास में है Chaitanya, लाइक जिसको बहुत रिपब्लिकन स्टेट माना जाता है, and coming from him I I am really surprised कि क्योंकि मुझे लगता था कि ओपन माइंडेड लोग बहुत न्यूयॉर्क, कैलिफोर्निया, अटलांटा, इन शहरों में ज्यादा दिखते हैं।
I think maybe Texas में होते होंगे नैरो माइंडेड लोग, लेकिन वो रूरल टेक्सास में होते होंगे।
और
तो मैं तो हूँ डैलस फोर्ट वर्थ में, जो बड़ी सिटीज होंगी वो यूएस में, वहाँ पे तो बिल्कुल भी नहीं होता।
जी जी जी।
इनफैक्ट छोटी सिटीज में भी नहीं होता होगा। अ, मैं बहुत छोटी सिटी में रहा हूँ, इनफैक्ट ऑक्सफोर्ड ओहायो में रहा हूँ, वहाँ पे भी ऐसा कुछ नहीं था।
ओ,
अ, लेकिन यह है कि अ, आपको अच्छे बुरे लोग हर सोसाइटी में, हर लोकेशन में मिल जाएँगे।
क्या बात है। और अगर आप अगर आप अपनी रिस्पेक्ट के बारे में देखो, अगर क्या आपको लगता है कभी भी ऐसा हुआ है कि अगर आप एक ग्रुप में हो यूएस में, लाइक बीइंग इंडियन और being from a different religion as compare to majority, कभी आपको वियर्ड सा फील होता है? कभी आप चर्च गए यूएस में, कभी ऐसा लगा कि मैं एक बार चर्च गया था, मैं आपको एपिसोड बताऊँगा, पर आप पहले बताओ।
नहीं, मुझे तो ऐसा कभी भी, इनफैक्ट In the US at least ये आपको आपकी कैपेबिलिटी के बारे में को लेकर uh, देखते हैं कि अगर आप मेहनती हो तो कोई फर्क नहीं पड़ता। यहाँ पे डिस्क्रिमिनेशन होता होगा तो भी मुझे नहीं पता, लेकिन बाय एंड लार्ज सबको अपॉर्चुनिटीज मिलती हैं। और तुम्हारा क्या एक्सपीरियंस रहा है? चर्च बच जाने के बारे में बात कर रहे थे।
तो पहले तो आंसर आंसरिंग योर क्वेश्चन कि how my life being Sikh has been in America पहली बात तो किसी ने आज तक मेरा religion नहीं पूछा। लोग सोच लेते हैं कि I am from India probably like big guess and कोई कड़ा देख के शायद बोल देगा कि शायद I am Sikh and इसके अलावा कभी ऐसा religion डिफरेंशिएशन कुछ रहा ही नहीं है। एंड इनफैक्ट मैंने कब कई बार टर्बन बाँध के भी वीडियोस बनाई है। I have been to like you know public transport लेना इधर उधर। और इनफैक्ट मैं चर्च पे भी गया हूँ।
हाँ।
तो उस एक्सपीरियंसेस में I will be very very honest कि uh, अगर मैं मतलब बी वेरी वेरी ऑनेस्ट कि मैं जब चर्च भी गया मुझे ज्यादा ही सरप्राइज लगा कि मैं एटलांटा की चर्च में जाता हूँ इतना ज्यादा वेलकम हो रहा है कि वो चाहते हैं कि मैं बार बार आऊँ। मुझे नहीं पता कि उनका ऑल्टेरियन मोटिव है कि नहीं but it felt very immensely welcomed. I felt very immensely welcomed at that church. वैसे ही एक इवेंट के लिए गया था but like I was like more than welcome being someone from outside the culture तो वो बहुत बहुत ही अच्छा लगा था उस दिन तो। एंड बाकी दिन तो चर्च जिस दिन इवेंट नहीं था वो तो नॉर्मल से ही लगता है but one day I felt really special so that was our discussion दोस्तों। At the end of the day like these are all our personal experiences and I will all the time say कि I am an Indian citizen and I am proud to be Indian and जय हिंद एंड
एंड जय हिंद and God bless America.
And कुछ लोग कहते हैं Chaitanya को कि गॉड ब्लेस America क्यों बोलते हो? क्योंकि uh, जैसे कि इंडिया में जय हिंद बोलते हैं तो हम यूएस में जय America नहीं बोलते। यूएस में ऐसा नहीं बोलते कि uh, जैसे हम भारत में जय बोलते हाँ वो नहीं बोलते।
America माता की जय, America माता की जय। मुझे तो मेरे वीडियोस में बहुत लोग कमेंट करते हैं कि मैं हर ऑलमोस्ट एवरी वीडियो में जय हिंद and God bless America बोलता हूँ कि गॉड ब्लेस इंडिया क्यों नहीं बोलते। अरे भाई मैं स्लोगन दे रहा हूँ, जो यूएस का स्लोगन है वो दे रहा हूँ, ठीक है। कभी यूएस प्रेसिडेंट को सुना America माता की जय? नहीं सुना होगा ना। वो लोग गॉड ब्लेस America बोलते हैं, तो वही स्लोगन मैं रिपीट कर रहा हूँ, ठीक है। तो इसलिए मैं कहता हूँ जय हिंद and God bless America.
Awesome. So thank you so much, Chaitanya, for this discussion, and we'll hope to see you again soon.
Thank you, thank you for.
You.